जय हिंद दोस्तों, स्वागत करती हूँ आपका अपने परिवार में। कैसे हो आप सब? उम्मीद है कि आप सब बहुत अच्छे होंगे, बहुत अच्छी तैयारी चल रही होगी। तो आज हम पर्यावरण अध्ययन से रिलेटेड क्वेश्चन देखेंगे और ये क्वेश्चन सारे आए हुए हैं और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। यदि आप लोग चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से, देखते हैं क्या है। आज का पहला क्वेश्चन है, नीचे दी गई सूची पर विचार कीजिए। कछुआ, घड़ियाल, कौवा, बतख, मछली। इस सूची में निम्न में से कौन सा दूसरों से भिन्न है? घड़ियाल, कछुआ, मछली या कावा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। कौन है भिन्न? कावा। ये सभी क्या रहते हैं? ये सभी जल में रहते हैं ना। और ये कावा कहाँ रहता है? तो कावा पेड़ की सबसे ऊंची डाल पर घोंसला बनाता है, इसलिए कावा अलग है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। हम बहुत ही कम समय में आपको ट्वेंटी क्वेश्चन, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन करवाएंगे, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में कौन अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त वेट लिफ्टर हैं? सूर्यमणि, कर्णम मल्लेश्वरी, सुनीता विलियम्स या बछेंद्री बी। कौन? कर्णम मल्लेश्वरी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री। रेगिस्तानी ओक नाम का एक पेड़ है जो पाया जाता है राजस्थान के रेगिस्तान में, संयुक्त अरब अमीरात के रेगिस्तान में, या अबू धाबी में, या फिर ऑस्ट्रेलिया में। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। कहाँ पाया जाता है ये? ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। बहुत से लोग इसमें कंफ्यूज होंगे कि ये राजस्थान के रेगिस्तान में पाया जाएगा, बट ऐसा नहीं है, ये क्वेश्चन गलत होगा। ये रेगिस्तानी ओक एक पेड़ का नाम है, इसलिए ये कहाँ पाया जाता है? ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। नीचे दिया गया कौन सा एक समूह जड़ों का है? शकरकंदी, मूली, हल्दी, गाजर, चुकंदर, मूली, या चुकंदर, आलू, अदरक, गाजर, हल्दी, अदरक। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। क्या होगा? गाजर, चुकंदर और मूली, ये सब क्या है? ये जड़ें हैं, है ना। और आलू इसमें क्या है? तो आलू तो तना है, इसलिए ये नहीं होगा। और अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव। उच्च ज्वर, तेज बुखार के साथ कंपकपी, जिसका उपचार सिंकोना पेड़ की छाल से किया जाता है, वह है चिकनगुनिया, डेंगू, मियादी बुखार या मलेरिया। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। क्या है? मलेरिया, है ना। ये सिंकोना की पेड़ की छाल किससे प्राप्त को? तो कुनैन के पेड़ से, है ना, कुनैन के पेड़ से। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स।
क्वेश्चन नंबर सिक्स देते हैं। भारत की आज़ादी से पहले महात्मा गांधी ने जिस दांडी के समुद्र तट तक अपनी प्रसिद्ध यात्रा की थी वह भारत के नीचे दिए गए किस राज्य में स्थित है? महाराष्ट्र में, गुजरात में, आंध्र प्रदेश में या कर्नाटक में? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, कहाँ से? गुजरात में। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, ध्रुव तारा कहा जाता है पूर्वी तारे को, दक्षिणी तारे को, उत्तरी तारे को या पश्चिमी तारे को? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, किसे कहा जाता है? तो उत्तरी तारे को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल या गुजरात? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, कहाँ पर है? मध्य प्रदेश। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, लखनऊ समझौता 1916 किन दो के मध्य हुआ था? ब्रिटिश व भारतीयों के मध्य, हिंदू और मुस्लिम के मध्य, कांग्रेस व मुस्लिम लीग के मध्य या नरम दल व गरम दल के मध्य? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, किसके मध्य हुआ था? तो कांग्रेस व मुस्लिम लीग के मध्य हुआ था। और सूरत अधिवेशन नरम व गरम दल के मध्य हुआ था। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन, इसमें हमको कॉलम फर्स्ट से कॉलम सेकंड को मिलान करना है। देखते हैं हांगकांग कहाँ, हांगकांग कहाँ का भोजन है? तो हांगकांग में क्या खाते हैं सब? पकाया हुआ सांप खाते हैं। और केरल, केरल में टैपियोका खाते हैं। और कश्मीर में भाई, कश्मीर में क्या खाते हैं? तो सरसों के तेल में बनी मछली खाते हैं। और गोवा में नारियल के तेल में बनी मछली खाते हैं। तो देखते हैं इसका कौन सा ऑप्शन होगा। तो क्या बताए थे हांगकांग में, हांगकांग कहाँ का भोजन है ये? आ, पकाया हुआ सांप है ना, यानी कि ए का फाइव देखते हैं, ए का फाइव, तो ए का फाइव तो सभी में है। फिर देखते हैं बी कहाँ का है, तो बी टेपियोका है, इसलिए केरल। और बी का फर्स्ट देखते हैं, तो बी का फर्स्ट किस में है? ऑप्शन डी में, इसलिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन, जंगली गधों का अभ्यारण्य कहाँ है? मध्य प्रदेश में, गुजरात में, राजस्थान में या फिर बिहार में? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, कहाँ पे? गुजरात में। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, बायोमैग्निफिकेशन है कंप्यूटर द्वारा चित्र के आकार में वृद्धि, जीवों के आकार में वृद्धि या समय के साथ ऊतक में विषैले पदार्थ की बढ़ती सांद्रता या फिर इनमें से सभी। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, क्या होगा? समय के साथ ऊतक में विषैले पदार्थ की बढ़ती सांद्रता। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं, किस देश के संविधान से मौलिक कर्तव्य लिया गया है? यूएसए से, यूनाइटेड किंगडम से या जर्मनी से या यूएसएसआर से? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, कहाँ से? यूएसएसआर से लिया गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, मकर रेखा है साढ़े तेईस डिग्री, साढ़े तेईस डिग्री साउथ, या तेईस डिग्री साउथ या साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, साढ़े तेईस डिग्री साउथ, है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, इकोसिस्टम शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? डॉक्टर उडम ने, doctor A D A G Tansley, doctor R D Mishra या डॉक्टर बिटाकर। तो राइट आंसर होगा option B, doctor A G Tansley ने किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है शांत घाटी में, सुरमा घाटी में, फूलों की घाटी में या दोरांग घाटी में। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, कहाँ पाई जाती है? शांत घाटी में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, एलपीजी के संदर्भ में क्या असत्य है? क्या देखना है हमको? हमको असत्य देखना है। नीले ज्वाला से जलने वाला, उच्च ऊष्मीय मान, एक स्वच्छ ईंधन या मीथेन उत्सर्जन करने वाला। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, मीथेन उत्सर्जन करने वाला ये नहीं है, इसलिए ये गलत है। और एलपीजी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एटीन, घास भूमि क्षेत्र के परितंत्र के खास श्रृंखला में सबसे उच्च स्तर का उपभोक्ता है जीवाणु, मांसाहारी, शाकाहारी या शाकाहारी व मांसाहारी दोनों। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, कौन है? तो मांसाहारी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, वायुमंडल का प्रमुख स्तर जो पृथ्वी के सबसे पास है, मध्यमंडल, क्षोभमंडल, समताप मंडल या आयन मंडल। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, कौन? क्षोभ मंडल। और यहाँ पे क्या होता है, सारी मौसमी घटनाएं कहाँ होती हैं? क्षोभ मंडल में होती है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, भारतीय संसद द्वारा जैव विविधता अधिनियम पारित किया गया था सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ नब्बे, दस दिसंबर उन्नीस सौ अस्सी, ग्यारह मई उन्नीस सौ बहत्तर या ग्यारह दिसंबर दो हज़ार दो। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, ग्यारह दिसंबर दो हज़ार दो। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखते हैं, निम्न में कौन सी कृषि करने की प्रक्रिया पर्यावरण संरक्षण में सहायक है? अधिक उपज वाली किस्म की खेती, ग्लास हाउस में पौधे लगाना, शिफ्टिंग खेती या जैविक खेती। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, कौन सी खेती? जैविक खेती। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखते हैं, अम्लीय वर्षा संबंधित है एसिटिक एसिड से, सल्फ्यूरिक एसिड से, हाइड्रोक्लोरिक एसिड से या बोरिक अम्ल से। राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, सल्फ्यूरिक एसिड। और इसका फार्मूला क्या होता है? तो H two S O four. अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number twenty three, W W F से आशय है world wide world wild life fund, world war fund, world wide fund या वर्ल्ड वार फंड। तो इसका राइट आंसर होगा option A, world wild life fund. अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, फूलों की घाटी अवस्थित है सिक्किम में, हिमाचल प्रदेश में, जम्मू कश्मीर में या उत्तराखंड में? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, कहाँ है? उत्तराखंड में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 25, तिब्बत की सांगपो नदी भारत में जानी जाती है किस नाम से? ब्रह्मपुत्र, यमुना, गंगा या सिंधु? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, किस नाम से जानी जाती है? ब्रह्मपुत्र में। हाँ, और सबसे चौड़ी नदी हम ब्रह्मपुत्र को ही कहेंगे और सबसे लंबी नदी कौन सी होगी? गंगा नदी, इसलिए राइट आंसर ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो थैंक्स, आज के लिए बस इतना ही। हमने बहुत ही कम समय में 25 क्वेश्चन करवाए हैं, इसलिए यदि आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करिए। तो थैंक्स, जय हिंद।